प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी आज उत्तर प्रदेश और उत्तराखंड की चार सौ तिहत्तर विधानसभा में अपने संदेश को पहुंचाने की कोशिश कर रहे हैं। केंद्रीय बजट आया है और बजट को लेकर आज उत्तर प्रदेश सरकार में कैबिनेट मंत्री सतीश महाना ने भी उनका संबोधन सुना, उनसे बात करते हैं। सतीश महाना जी, ये बताइए कि आज प्रधानमंत्री जी चार सौ तिहत्तर विधानसभा तक पहुंच रहे हैं, बजट की खूबियां बता रहे हैं, ऐसी कौन सी खूबी वो बता रहे हैं जो जनता के बीच आप ले जा करके उनको बताएंगे कि जनता की भलाई के लिए सरकार ने, डबल इंजन की सरकार ने ये सब किया है?
देखिए, उन्होंने बहुत बारीकी वाली बात बताई। उन्होंने बताया है कि किसानों के लिए उन्होंने सारी जो योजनाएं दी हैं, किसानों की समृद्धि के लिए, किसानों की आय को दोगुना करने के लिए, वो सारी की सारी बात उन्होंने बताई। उन्होंने बताया कि गरीब आदमियों के लिए जो प्रधानमंत्री आवास होता है उसके लिए <coughs> उनको 10 लाख तो कम से कम उत्तर प्रदेश में वो मकान देने वाले हैं। तो 10 लाख ग्रामीण क्षेत्रों में निःशुल्क मकान बनना ये बहुत बड़ी बात है। मैं विधानसभा में विगत इकतीस वर्षों से हूँ। हम लोग सुनते थे कि 10-10 मकान ले लो, तो 10-10 मकान देने के बाद 3-4 हज़ार मकान पूरे प्रदेश में एक साल में बनते थे। वो एक एक साल में 10-10 लाख मकान एक प्रदेश के अंतर्गत दे रहे हैं, पूरे देश के अंतर्गत वो 80 लाख मकानों की उन्होंने घोषणा करी है। ये सारी बातें जो जल जीवन मिशन के अंतर्गत हर घर नल हर घर जल पहुंचाने की बात उन्होंने कही है, तो जो पानी की सबसे महत्वपूर्ण बात होती थी उससे भी हमारा देश पिछड़ा हुआ था। मूलभूत सुविधाएं जो संवैधानिक अधिकार है व्यक्ति का, वो भी लोगों को पिछली सरकारें नहीं मुहैया करा पाई थी। तो ज़मीन से जुड़कर, ज़मीन से आवश्यकताओं को देखते हुए प्रधानमंत्री जी ने जो आम व्यक्ति तक पहुंचने का प्रयास किया बजट के माध्यम से, उनके द्वारा हमारे सबको मार्गदर्शन मिला है और वो बात प्रधानमंत्री जी के माध्यम से भी पूरे देश को जा रही है और हम कार्यकर्ताओं को भी एक उत्साह मिला है, एक ताकत मिली है, एक बोलने का एक स्पष्ट नज़रिया मिला है, जिसके बीच में हम जनता के बीच में जाकर इन सब बातों को बताएंगे।
आपके विरोधी भी लगातार ये कहते हैं कि वर्चुअल और सोशल प्लेटफॉर्म पर आपसे जीतना बड़ा मुश्किल है, क्योंकि आपने एक बड़ी लंबी टीम बना के रखी हुई है। आज इस तरीके का वर्चुअल प्लेटफॉर्म पर प्रधानमंत्री का आना और संदेश देना और ज़्यादा पीछे धकेलेगा क्या?
देखिए, उनके पास है ही नहीं ना, उनके पास वर्चुअल है, उनके पास फिजिकल है, उसका कुछ भी नहीं है। देखिए, जिसके पास लोग होंगे उसके पास वर्चुअली भी लोग जुड़ेंगे। आज बैठे तो अल्टीमेटली लोग ही हैं ना प्रधानमंत्री को सुनने के लिए, उनके पास है ही नहीं। अगर वो बोलेंगे तो उनके पास सुनने के लिए कोई नहीं आता। तो वो हर चीज़ में पीछे हैं, सिर्फ वर्चुअली ही नहीं पीछे, वो हर चीज़ में पीछे हैं और वो पीछे ही चले जाते रहेंगे और भारतीय जनता पार्टी दो तिहाई बहुमत से सरकार बनाएगी।
प्रधानमंत्री का संदेश को लेकर के क्षेत्र की जनता के बीच में जाएंगे?
निश्चित रूप से हमारा उद्देश्य ही है, लक्ष्य ही है। हम बड़े गर्व के साथ कहते हैं कि भारतीय जनता पार्टी के पास ऐसा यशस्वी नेता है जो केवल देश और देश के सम्मान के लिए सोचता है, जो केवल देश की जनता के लिए सोचता है, गरीब के लिए सोचता है, महिलाओं के लिए सोचता है, किसान के लिए सोचता है, नौजवानों के लिए सोचता है। वो सोच जो उनकी है वो जनता तक पहुंची है और हम भारतीय जनता पार्टी के कार्यकर्ता उसको संकल्प लेकर और आगे बढ़ाने का काम करेंगे।
प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी के संबोधन को आज कैबिनेट मिनिस्टर सतीश महाना ने सुना और उसके बाद इस संबोधन से जो मैसेज निकला, जो संदेश निकला, उसे क्षेत्र की जनता तक ले जाएंगे, पहुंचाएंगे और बताएंगे कि उत्तर प्रदेश की सरकार ने और केंद्र सरकार ने, यानी प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी और मुख्यमंत्री योगी आदित्यनाथ की सरकार ने जनता की भलाई के लिए जो योजनाएं लाई उनका लाभ कैसे मिला और यही क्षेत्र की जनता को बताकर अपने लिए जन समर्थन जुटाने की कोशिश भी होगी। Kanpur से कैमरामैन पंकज निगम के साथ रतीश त्रिवेदी, ABP Ganga.
ABP Ganga, खबर आपकी, जुबान आपकी।